एक संध्या के छुटपुटे में, छुटपुटे थोड़ा थोड़ा अंधेरा होने का समय, संध्या शाम। एक संध्या के छुटपुटे में लूसी ऐसी गई, फिर लौट ही ना सकी। एक दिन शाम को जब अंधेरा होने वाला था तो लूसी सामान लेने के लिए दुकान पर गई, लेकिन फिर कभी नहीं लौटी। बर्फ़ के दिनों में साँझ से ही सघन अंधकार घिर आता है। जब बर्फ़ के दिन आते हैं, स्नोफॉल होती है, उस समय शाम को ही एकदम अंधेरा हो जाता है और हवा ऐसी तुषार बोझिल हो जाती है। और हवा जो चलती है उसमें हिमकंड, तुषार हिमकन यानी बर्फीली हवाएँ चलती हैं और गंध भी वहन नहीं कर पाती। और उन बर्फीली हवाओं में जो लूसी या कोई भी कुत्ता जिसमें घ्राण शक्ति, सूंघने की शक्ति बहुत ज़्यादा होती है, वो गंध वहन नहीं कर पाते, सूंघने की शक्ति उनकी कम हो जाती है। इसी से प्राय शीतकाल में घ्राण शक्ति के कुछ कुंठित हो जाने के कारण, देखिए घ्राण शक्ति, सूंघने की शक्ति, यही कारण था, यही कारण है कि प्राय शीतकाल में, सर्दियों में घ्राण शक्ति के, सूंघने की शक्ति के कम होने के कारण कुत्ते लक्कड़ भग्गों के आने की गंध को पाने में असमर्थ हो जाते हैं। कुत्तों में यह विशेषता होती है कि वो सूंघ कर अपने शत्रु का पता लगा लेते हैं, लेकिन सर्दियों में जब स्नोफॉल होती है, बर्फ़ गिर रही होती है, तो उनके सूंघने की शक्ति कम हो जाती है, जिसके कारण उन्हें लक्कड़ बग्गों के आने की गंध नहीं आती। सवेरे बर्फ़ पर कई छोटे छोटे पंजों के तथा आगे पीछे घसीटने के चिन्ह देखकर निश्चय हो गया कि लूसी ने बहुत संघर्ष के उपरांत, उपरांत मतलब बाद में ही प्राण दिए होंगे। जब सुबह हुई तो सबने देखा कि बर्फ पर छोटे छोटे पंजों के निशान थे और आगे पीछे घसीटने के भी निशान थे। तो इससे सबने यह सोचा कि लूसी ने उस लक्कड़ भग्गे से बहुत संघर्ष किया होगा और आखिर में अपने प्राण त्याग दिए होंगे। बर्फ पर रक्त के धब्बे ऐसे लगते थे और बर्फ पर खून बिखरा हुआ था। वो ऐसा लग रहा था मानो किसी बालक की ड्राइंग पुस्तिका के सफ़ेद पृष्ठ पर लाल स्याही की दवात उलट गई हो। और उस बर्फ पर लूसी के खून के निशान ऐसे लग रहे थे जैसे किसी बच्चे की ड्राइंग की कॉपी पर।
ड्राइंग की कॉपी के जो पेज होते हैं वो बिल्कुल सफ़ेद होते हैं बर्फ़ की तरह। उस पर लाल स्याही की, लाल इंक की दवात उलट गई हो, यानी चारों तरफ़ खून ही खून था। लूसी के लिए सभी रोए, सभी रोए गाँव के जितने भी लोग थे, परंतु जिसे सबसे अधिक रोना चाहिए था वह बच्चा तो कुछ जानता ही नहीं था। लेकिन जिसे सबसे अधिक रोना चाहिए था उसका बच्चा, उसे तो कुछ पता ही नहीं था क्योंकि वो केवल पाँच दिन का था। एक दिन पहले ही उसकी आँख खुली थी, एक दिन पहले ही उसने आँख खोलकर देखना आरंभ किया था। अतः माँ से अधिक वह दूध के अभाव में शोर मचाने लगा। उसे माँ की, माँ का एहसास नहीं था तब तक, वो तो केवल भूख लगने पर दूध के कारण शोर मचाता था। दुग्ध चूर्ण से दूध बनाकर उसे पिलाया। दूध की सूखा दूध, जो ड्राई दूध होता है, उससे दूध बनाकर उसे दूध पिलाया गया, पर रज़ाई में वह माँ के पेट की उष्णता खोजता। लेकिन उसे और बाद में उसे रजाई उड़ाई गई, लेकिन रजाई में वह माँ के पेट से चिपक कर सोता था और माँ के पेट की गर्मी का एहसास खोज रहा था और न पाने पर रोता चिल्लाता रहा। और जब उसे माँ की कमी महसूस हुई तो वह चिल्लाने लगा। अंत में हमने उसे कोमल ऊन और अधबुने स्वेटर में की डालियाँ में रख दिया। जब उसकी रज़ाई से भी ठंड कम नहीं हो रही थी तो हमने सॉफ्ट ऊन के बने हुए स्वेटर के बीच में उसे बिठा दिया, जहाँ वह माँ के सामीप्य सुख के भ्रम में सो गया। और उस स्वेटर में इतनी गर्मी थी कि उसे ये एहसास होने लगा कि वह माँ के ही समीप है और इसी भ्रम में वह सो गया। डालिया में वह ऊन की गेंद जैसा ही लगता था और उसमें लिटा हुआ, उस अधबुने स्वेटर में लिटा वह ऊन की गेंद जैसा ही लगता था। वो इतना सॉफ्ट और मुलायम था, जैसे ऊन सॉफ्ट होती है, तो ऐसा लग रहा था जैसे ऊन की गेंद ही उस स्वेटर के अंदर हो।